Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है how does money solve the problem of double coincidence of wants, explain with an example of your own. तो इस क्वेश्चन का मतलब है कि कैसे डबल कोइंसिडेंस ऑफ wants की जो प्रॉब्लम है तो उसको कैसे मनी जो है वो सॉल्व करता है, इसको एक्सप्लेन करना है आपको अपने एग्जाम्पल के द्वारा। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हमको समझना होगा कि ये प्रॉब्लम क्या थी डबल कोइंसिडेंस ऑफ wants की, या उसके भी पहले हमको ये समझना होगा कि ये डबल कोइंसिडेंस ऑफ wants क्या है। तो इसके लिए स्टूडेंट्स मैं आपको एग्जांपल देता हूं। सबसे पहले कि मान लीजिए ये दो लोग हैं, ओके, ये एक इंसान है और ये एक इंसान है, सपोज कर लेते हैं। तो ये दो लोग हैं हमारे पास, इन दोनों के पास अलग-अलग चीजें हैं। मान लीजिए इसके पास है गेहूं, वीट, और इसके पास है राइस यानी कि चावल। और हम ये उस समय की बात कर रहे हैं जब मनी नहीं थे, पैसे नहीं थे, नोट नहीं थे, करेंसी नहीं थी। तो उस समय पे लोग कैसे लेन देन करते थे। मान लीजिए इस इंसान के पास गेहूं तो है लेकिन इसके पास चावल नहीं है, लेकिन इसको चावल चाहिए। तो अब ये उस इंसान को ढूंढेगा जिसको गेहूं चाहिए और साथ ही में उसके पास चावल भी हो। चावल होने के साथ साथ वो चावल बेचने में भी इंटरेस्टेड हो। यानी कि देखिए इस इंसान को प्रॉब्लम क्या जा रही है। पहली बात तो इसको गेहूं बहुत ज्यादा है, इसके पास गेहूं बहुत ज्यादा है, लेकिन इसके पास चावल नहीं है, लेकिन इसको चावल चाहिए। तो इसको पहले तो वो इंसान चाहिए जिसको गेहूं खरीदना हो, और उसके बाद उसी इंसान के पास चावल भी होना चाहिए ताकि चावल ले पाए। तो डबल कोइंसिडेंस, यानी कि डबल क्यों? क्योंकि इसको पहला तो गेहूं बेचना है और दूसरा इसको चावल खरीदना है। ठीक है, ऐसी यही सिचुएशन इस इंसान के साथ होगी कि ये भी एक ऐसे इंसान को ढूंढ रहा होगा जिसके पास गेहूं हो, क्योंकि इसको गेहूं चाहिए, तो इसको गेहूं चाहिए, और ये भी उस इंसान को ढूंढ रहा है जो कि चावल खरीदना चाहता हो। तो देखिए ये दुनिया बहुत बड़ी है, ऐसे लोगों को ढूंढना बहुत मुश्किल होता है स्टूडेंट्स। तो ऐसे लोगों को ढूंढना जिसको हमारी चीज चाहिए और उससे हमको वो चीज चाहिए जो कि हमको जरूरत है जिस चीज की, तो इसी प्रॉब्लम को बोला गया है, ऐसे लोगों को ढूंढने में जो प्रॉब्लम आती है इसी प्रॉब्लम को बोला गया है problem of double coincidence of wants. Okay, तो इसको कैसे दूर कर दिया मनी ने इस प्रॉब्लम को, इसी आंसर में हमको समझना है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। तो अगर एक पर्सन है, एक इंसान है जिसके पास पैसे हैं और अगर वो चाहता है कोई गुड्स यानी कि चीज या माल खरीदना या फिर कोई सर्विस खरीदना, तो उसके लिए वो इंसान पैसों को एक्सचेंज कर सकता है अपना दिमाग लगा करके वाइसली, लेकिन तब जब उसके पास पैसे होंगे तभी वो कर सकता है। क्लियर है? तो बहुत ही सिंपल है कि अगर एक इंसान के पास पैसे हैं और अगर वो कोई गुड्स एंड सर्विस खरीदना चाहता है, कुछ सामान या कोई सेवा खरीदना चाहता है, तो वो सिंपली क्या करेगा, जो उसके पास पैसे है वो उसको एक्सचेंज करेगा, यानी कि वो पैसे देगा और वो गुड्स या सर्विस जो है वो खरीद लेगा। तो एक्सचेंज क्या किया उसने, यहाँ पे पैसे दिया और पैसे के बदले या तो कोई गुड्स खरीदा या फिर कोई सर्विस खरीदा। तो इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं स्टूडेंट्स कि मान लीजिए एक शू मैन्युफैक्चरर है, यानी कि जूते बनाने वाला है, और अगर वो गेहूं खरीदना चाहता है वो भी अपने जूते बेच करके, तो यहाँ पे अब हम एग्जाम्पल चेंज कर देते हैं स्टूडेंट्स। मान लीजिए ये जो इंसान है ये है शू मैन्युफैक्चरर, जूते बनाता है, और साथ ही में इसको उस जूतों के बदले क्या चाहिए, उसको जूतों के बदले चाहिए वीट यानी कि गेहूं। तो वही चीज इस एग्जाम्पल में बोली गई है कि एक शू मैन्युफैक्चरर है, वो गेहूं खरीदना चाहता है लेकिन उसके बदले वो शू को यानी कि जूतों को बेचना चाहता है मार्केट में। तो सबसे पहले जो शू मैन्युफैक्चरर है या शू मेकर है जो कि जूते बनाता है, सबसे पहले वो क्या करेगा, शू के बदले यानी कि शू को बेचने के बदले वो पैसे लेगा और फिर उसके बाद उन पैसों को यूज करके वो सिंपली गेहूं को खरीद लेगा। तो इस तरीके से पैसों की वजह से, मनी की वजह से इसको उस इंसान को ढूंढना नहीं पड़ा जो कि शूज खरीदना भी चाहता है और साथ ही में उसके पास गेहूं भी हो। तो ये जो प्रॉब्लम थी डबल कोइंसिडेंस ऑफ wants की, ये दूर हो गई with the help of money. तो वही चीज यहाँ बोली गई है कि अगर शू मेकर को डायरेक्टली शू एक्सचेंज करना होता गेहूं के बदले, यानी कि किसी एक इंसान से गेहूं लेना होता और बदले में उसको शू देना होता, और अगर मान लेते तब उसके पास करेंसी नहीं होती, पैसे नहीं होते, मनी नहीं होता, तो उसको बहुत ज्यादा परेशानी होती, ट्रबल होता। तो उस शू मेकर को परेशानी क्या होगी स्टूडेंट्स की उसको एक ऐसा किसान ढूंढना होगा, ऐसे फार्मर ढूंढना होगा जो कि अपने पास वीट कैरी करता हो, यानी कि जिसके पास गेहूं हो, और सिर्फ गेहूं होने से काम नहीं चलेगा बल्कि वो गेहूं को बेचना भी चाहता हो और साथ ही साथ उसको शूज भी खरीदना हो। तो इसको हम दूसरे शब्दों में ऐसे भी बोल सकते हैं कि दोनों पार्टीज जो हैं वो एग्री करनी चाहिए, दोनों सहमत होने चाहिए उन चीजों को खरीदने और बेचने के लिए जो कि उनके पास है। तो इसी को बोला गया है डबल कोइंसिडेंस ऑफ wants, ओके, जहां पे एक इंसान वही चीज बेचना चाहता है जो कि दूसरा इंसान खरीदना चाहता है। और इसी को बोला गया है बार्टर सिस्टम। स्टूडेंट्स, हमने आपको पिछले वीडियोस में पढ़ा चुके हैं बार्टर सिस्टम क्या होता है। एक ऐसा सिस्टम जहां पर मनी नहीं था, पैसा नहीं था, तो लोग जो है एक चीज के बदले दूसरी चीज खरीदते थे, यानी कि आपस में एक्सचेंज करते थे, एक चीज किसी को देकर के उससे कोई दूसरी चीज खरीदना या लेना, ओके। तो वही बोला गया कि बार्टर सिस्टम में क्या होता है, जो गुड्स है, जो चीजें हैं, जो सामान है आपके पास, उसको आप एक्सचेंज करते हो। एक इंसान दूसरे इंसान को कुछ देता है तो दूसरे से वो इंसान कुछ लेता है, वो भी बिना पैसों के। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स जो ये डबल कोइंसिडेंस ऑफ wants है, ये भी अपना एक एसेंशियल फीचर है। एसेंशियल यानी कि बहुत जरूरी था ये भी उस समय जहां पे पैसे नहीं थे, जब पैसे नहीं थे उस समय की बात है। तो ये जो है डबल कोइंसिडेंस ऑफ wants, ये बहुत अपने आप में इंपॉर्टेंट फीचर था।
ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? तो इन समरी स्टूडेंट्स, जो ये डबल कोइंसिडेंस ऑफ wants की जो प्रॉब्लम है इसको पैसों ने इस तरीके से दूर किया कि अब लोगों को ढूंढने की जरूरत नहीं है उस चीज के लिए जो कि आपको चाहिए और जो आपके पास है वो दूसरों को बेचना चाहते हो। तो सिंपली होता क्या है, जो आपके पास चीज है आप उसको बेच करके पैसे ले लेते हैं और उसके बाद उन पैसों से जो आपको चाहिए वो आप सिंपली खरीद लेते हैं। तो इस तरीके से पैसों ने जो डबल कोइंसिडेंस ऑफ wants की प्रॉब्लम थी उसको दूर कर दिया। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप स्टूडेंट्स आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।